The experiment will employ a trio of spacecraft triangle that has sides of one million kilometer long with a laser shining between the craft. The experiment questions refer to whom? तो ये कहने का मतलब ये है कि spacecraft जब स्पेस में होते हैं तो इस प्रकार की उनकी लोकेशंस होंगी और इनके बीच में कुछ ना कुछ लेजर जो है वो इमिट होंगे साहब, ठीक है, है ना। अब आपको पूछा गया कि ऐसा experiment कब हुआ था। अब देखो तीन तीन spacecraft अभी इनफैक्ट यूज कब होते हैं, तो वोएजर तो वो आपके spacecraft का नाम है साहब, ठीक है, है ना। उसी तौर के ऊपर अगर आप देखोगे New Horizons भी नहीं आएगा। ये एक्चुअली टॉपिक जो आया था ये ग्रेविटेशनल वेव्स के ऊपर आया था। And you might be aware in the current affairs, अगर आपने ग्रेविटेशनल वेव्स पिछले दो हज़ार अठारह उन्नीस के अंदर तो बहुत सारा ये क्लीशे टॉपिक आ गया। ये ग्रेविटेशनल वेव्स की डिस्कवरी कैसे हो सकती है और इसके ऊपर ज्यादा रिसर्च करने के लिए ये Evolved LISA करके एक प्रोजेक्ट आया था, Evolved LISA प्रोजेक्ट साहब, ठीक है ना। तो आपका बेसिकली जो जो प्रोजेक्ट का नाम था उसी के अंदर आपको मिलेगा कि लाइट इंटरफियरेंस साहब, ठीक है ना। तो पूरी तरह से इंटरफियरेंस होगा आपके लाइट के अंदर का और उसके द्वारा आप ग्रेविटेशनल वेव्स के ऊपर रिसर्च करोगे। जनरली अगर आपने देखा होगा कोई भी ब्लैक होल होता है गैलेक्सी के अंदर, ये ब्लैक होल के अंदर से ग्रेविटेशनल वेव्स इवॉल्व होते हैं। ये ग्रेविटेशनल वेव्स की कैरेक्टरिस्टिक्स और उनकी जो खासियत होती है उसको लेके ये रिसर्च हुआ था Evolved LISA प्रोजेक्ट के द्वारा, ठीक है, है ना। तो इसमें तीन spacecraft थे, एक, दो और तीन, और इन तीनों के बीच में कोऑर्डिनेशन बना के बेसिकली ग्रेविटेशनल वेव्स को कैच करने की बात की जा रही थी। वन मिलियन किलोमीटर्स लॉन्ग की इनकी साइड लेंथ होगी। इस प्रकार से पूरी की पूरी एक सेटअप थी कि ब्लैक होल के नजदीक से अगर जहां से इवॉल्व होते हैं ग्रेविटेशनल वेव्स उनको कैच किया जा सके, ठीक है, है ना।